हेलो स्टूडेंट, मैं हूँ रीना, आप देख रहे हो REENA ACADEMY चैनल। आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। मैं अपने आज के इस वीडियो में आपके लिए लाई हूँ कक्षा तीन हिंदी व्याकरण का पाठ आठ, जिसमें आज हम लोग वर्ब यानी क्रिया के बारे में पढ़ेंगे। तो बच्चों, आप सभी बने रहे हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक। इस वीडियो के अंत तक आपको क्रिया से संबंधित संपूर्ण जानकारियां देखने को मिलेंगी। बच्चों, यहाँ पे एक चित्र बना है, इस चित्र को आप ध्यान से देखिए। यहाँ पर हर कोई कोई न कोई काम कर रहा है। जैसे ये बच्ची यहाँ पढ़ रही है, छोटा बच्चा खेल रहा है, बात साथ में बॉटल में दूध पी रहा है, ये बच्चा कंप्यूटर पर कोई काम कर रहा है, ये पिताजी चाय पी रहे हैं बच्चों के, माताजी टीवी देख रही हैं। तो यहाँ पे ये सब काम हो रहे हैं। तो यहाँ पे हमने इस चित्र को ध्यान से देखा तो यहाँ पे इस चित्र से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन पूछ रहा है। पिताजी क्या कर रहे हैं? तो हमने चित्र में देखा था चाय पी रहे हैं। माताजी क्या कर रही हैं? तो बच्चों, हमने अभी देखा चित्र में टेलीविजन यानी टीवी देख रही हैं। सुप्रिया जो कि लड़की का नाम है वो क्या कर रही है? हमने देखा वो पढ़ रही है। कृष्णा जो कि लड़के का नाम है वो क्या कर रहा है? हमने देखा कि वो कंप्यूटर पर गेम खेल रहा है। माधव क्या कर रहा है? माधव जो कि छोटा बच्चा था वो हमने देखा वो दूध पी रहा है। तो यहाँ पर प्रत्येक व्यक्ति यानी जितने भी व्यक्ति इस पिक्चर में दिखाए गए हैं सभी कोई न कोई काम कर रहे हैं, पी रहे हैं, देख रही है, पढ़ रही है, खेल रहा है तथा पी रहा है आदि शब्द किसी काम के करने या होने का बोध करा रहा है। यानी हमको इन शब्दों से पता चल रहा है कि यहाँ कोई काम हो रहा है। यहाँ पीना, देखना, पढ़ना, खेलना आदि शब्द क्रियाएं हैं, यानी काम वाले शब्द हैं। तो बच्चों, हमें यहाँ पे ये जानना है कि जिन भी शब्दों से हमको किसी काम के करने का पता चले या हमें पता चले कि यहाँ पे कोई काम हो रहा है तो उसे ही हम क्रिया कहते हैं। तो अब हम क्रिया की परिभाषा डेफिनेशन देखेंगे। जिस शब्द से किसी काम के होने या करने का हमें पता चलता है या फिर ज्ञान होता है उसे क्रिया कहते हैं। क्या कहते हैं? क्रिया कहते हैं। आगे है बच्चों, क्रिया प्रायः वाक्य के अंत में आती है, यानी ज्यादातर जो क्रिया है वो हमेशा जो है किसी भी सेंटेंस के लास्ट में आती है और कोई भी वाक्य बिना क्रिया शब्द के पूरा नहीं होता। यानी अगर किसी वाक्य में क्रिया नहीं है तो वो शब्द जो है अधूरा माना जाएगा, यानी वो वाक्य क्रिया शब्द के बिना अधूरा रहेगा, वो पूरा नहीं माना जाता है। अगर उसमें क्रिया जुड़ेगी तभी जाके वो वाक्य पूरा होता है। कुछ काम किए जाते हैं तथा कुछ काम अपने आप ही हो जाते हैं, यानी कुछ जो क्रिया होते हैं, जो काम होते हैं, वो हम इंसानों को करने होते हैं, लेकिन कुछ काम ऐसे होते हैं जो खुद ब खुद प्रकृति द्वारा अपने आप ही हो जाते हैं। आगे हम उसको नीचे दिए गए उदाहरणों से समझेंगे।
जैसे यहाँ पे देखिए बच्चों, दो एग्ज़ाम्पल दे रखे हैं, दो उदाहरण है। फूल खिल रहे हैं, राम कार चला रहा है। तो इसमें जो है, फूल खिल रहा है, ये खुद ब खुद अपने आप ही खिल रहा है, क्योंकि कुदरत ने कुछ ऐसा ही नियम बना रखा है जिससे खुद अपने आप ही फूल खुल जाते हैं। लेकिन जो राम है, ये कार चला रहा है। यहाँ पे राम नाम का एक व्यक्ति है जो कार्य को चलाने का काम कर रहा है, तब जाके ये कार चलने का काम हो रहा है। यहाँ फूल खिलने का काम अपने आप हो रहे हैं तथा कार्य चलाने का काम किया जा रहा है, यानी फूल खुद से खिल रहा है और कार चलाने का काम किसी के द्वारा हो रहा है। अब नीचे दो एग्ज़ाम्पल और दे रखे हैं। यह कुतुब मीनार है, राधा के पास दो बिल्लियाँ हैं। तो इन दोनों वाक्यों में है तथा हैं से किसी काम के होने का पता नहीं चल रहा है, परंतु ये कुतुब मीनार और बिल्लियों के होने का बोध करा रहा है, अतः ये भी क्रियाएँ हैं। अर्थात बच्चों, कुछ शब्द हमको ऐसे भी मिलेंगे जिसमें है और है रहेगा लास्ट में शब्द वाक्यों के, जिससे हमको पता नहीं चलेगा कि ये क्रिया है। लेकिन अगर यहाँ पे हम देख लें ये सेंटेंस जो है, यह कुतुब मीनार है, राधा के पास दो बिल्लियाँ हैं, तो कुतुब मीनार और बिल्लियाँ ये किसी न किसी मतलब प्राणी या वस्तु या स्थान के होने का हमें बोध करा रहे हैं, यानी ज्ञान करा रहे हैं, इसलिए ये क्रिया है, यानी कुतुब मीनार और बिल्लियाँ ये दोनों क्रिया हैं। अब आगे बच्चों हम कुछ क्रियावाचक शब्द यहाँ पे देखेंगे, जैसे गाना, सोना, सुनना, गिरना, हंसना, चढ़ना, चलना, सोचना, लिखना, दौड़ना, उड़ना, देखना, खाना, कूदना, नाचना, तैरना, रोना, बोलना, जाना, पीना, खेलना, पढ़ना। ये सब बच्चों क्रियावाचक कुछ शब्द हैं, यानी ये क्रिया के शब्द हैं कुछ। अब नीचे है क्रिया का वह रूप जिससे क्रिया के होने के समय का ज्ञान कराता है, यानी हमें पता चलता है किसी कोई ऐसा शब्द जिससे हमें ये पता चले कि ये क्रिया यानी ये काम किस समय में हो रही, किस टाइम में हो रही है। तो अगर हमको उसके टाइम का पता चलता है तो उसे ही हम काल कहते हैं, यानी टेंस कहते हैं। काल के कितने भेद होते हैं? तो काल के बच्चों तीन भेद होते हैं, भूतकाल, वर्तमान काल, भविष्यत काल। भूतकाल यानी पास्ट, जो हमारा बीता हुआ समय होता है, बीते हुए समय का ज्ञान हमें जिन शब्दों से होता है वो भूतकाल कहलाता है। वर्तमान काल यानी प्रेजेंट टाइम, जो भी चल रहा है, जिस समय बात कही जा रही है उसका ज्ञान कराने वाला, यानी जो समय भी चल रहा है उसको वर्तमान काल कहते हैं। भविष्यत काल यानी फ्यूचर, जो आने वाले समय का हमें ज्ञान कराए वो भविष्यत काल कहलाता है।
ठीक है बच्चों, तो यहाँ पे ये बातें आप ध्यान रखिएगा कि क्रिया का वह रूप जिससे किसी क्रिया यानी काम के होने का हमें समय का पता चलता है उसे हम काल कहते हैं। काल को इंग्लिश में टेंस कहते हैं और टेंस के थ्री टाइप्स होते हैं, तीन टाइप्स का होता है टेंस, पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर, यानी भूतकाल बीता हुआ समय, वर्तमान काल जो अभी चल रहा है, भविष्य काल यानी फ्यूचर जो अभी आने वाला है। ठीक है बच्चों, तो ये थी क्रिया से संबंधित संपूर्ण जानकारियां। तो बच्चों कैसी लगी आपको हमारी वीडियो? अगर अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करिए। तो मिलते हैं हम आपसे अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।